ये न्यूज़पेपर देख रहे हो, बात 16 अप्रैल 1987 ये न्यूज़ जब द हिंदू में पब्लिश होती है, बताया जाता है कि स्वीडिश कंपनी bofors और इंडियन गवर्नमेंट के बीच जो 2.5 बिलियन डॉलर्स की हथियारों की डील हुई है, उस डील को हासिल करने के लिए bofors ने Congress गवर्नमेंट के कई बड़े पॉलिटिशियंस को पैसे खिलाए हैं। इस खबर के पब्लिक में आते ही इंडियन पॉलिटिक्स में भूचाल सा आ जाता है। पूरी स्टोरी क्या है बताता हूँ। कई सालों से इंडियन आर्मी गवर्नमेंट से नए हथियार खरीदने की मांग कर रही थी। तब साल 1987 में जाकर Rajiv Gandhi गवर्नमेंट ने ये नए हथियार खरीदने का सोचा। इसके लिए बिडिंग हुई तो स्वीडन की हथियार बनाने वाली कंपनी bofors उसने ये बिड जीती। नए हथियार इंडिया को सप्लाई करने का कॉन्ट्रैक्ट bofors को मिल गया। कुछ टाइम बाद ये बात लीक होती है कि bofors ने कॉन्ट्रैक्ट जीतने के लिए हंड्रेड मिलियन डॉलर्स भारत के कई पॉलिटिशियंस को दिए, जिसमें कहा जाता है कि उस टाइम के प्राइम मिनिस्टर Rajiv Gandhi से लेकर कई बड़े पॉलिटिशियन शामिल थे। उसके बाद साल 1989 में लोकसभा इलेक्शन होते हैं, उसमें भी इसी scam के चलते Congress पार्टी हार जाती है। आपका क्या सोचना है इस scam के बारे में नीचे कमेंट्स बताएं और वीडियो को लाइक और शेयर कर देना।